Hello guys, this is Vikas Gupta and you are watching Gupta G photography. और आप अभी प्लानिंग कर रहे हैं कि जेड एफ कैमरा खरीदना है। यस, निकॉन के बहुत ही ज़बरदस्त फीचर्स वाले जेड एफ कैमरा को अगर आप खरीदना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि मैं कई दिनों से निकॉन के जेड एफ कैमरा के साथ बहुत सारे फ़ोटो शूट भी किया विद डिफरेंट लेंसेज। तो ये वीडियो आपके लिए है, so keep watching this video. तो अभी मैं बताने वाला हूँ कि इतने दिनों तक मैं जेड एफ बॉडी के साथ अगर फ़ोटोशूट किया तो मुझे क्या-क्या अच्छी चीज़ें लगी इस नए कैमरा बॉडी के साथ, और कुछ बुराइयां तो रहेंगी ही, क्योंकि कोई भी परफेक्ट कैमरा नहीं होता। तो देयर आर सम फीचर्स, बहुत ही शॉर्ट में मैं आपको बताने वाला हूँ। पहला, अगर आप अगर इस कैमरा को देख रहे हैं या अगर अपने इन हैंड यानी यूज़ भी कर रहे हैं तो थोड़ा सा आपको वेट ज़्यादा लगेगा, क्योंकि मैं कई सालों तक जेड फिफ्टी यूज़ किया, लेकिन उसके बाद अचानक जेड एफ एफ में आने के बाद मुझे ये कैमरा थोड़ा सा भारी लगा। तो ये एक ख़राबी नहीं बताएंगे, बट एक आपको स्टेबिलिटी रहती है अगर हेवी कैमरा है। और अगर आप चाहते हैं कि मुझे हेवी कैमरा नहीं चाहिए तो जेड एफ तो आपके लिए भारी लगेगा ही। इसकी एलईडी स्क्रीन बहुत ही ज़बरदस्त है और रेजोल्यूशन भी बहुत ही शानदार, 360 डिग्री रोटेटेड, यानी कि अगर आप खुद सेल्फी भी लेना चाहेंगे तो आप इसको आराम से यूज़ कर सकते हैं। ये कई सालों से फोटोग्राफर्स डिमांड कर रहे थे। व्यू फाइंडर अगर देखा जाए जेड एफ की तो बहुत ही अच्छी है, बिकॉज की जो क्वालिटी, जो शार्पनेस एंड जो ब्राइटनेस है वो बहुत ही अच्छी है जेड एफ कैमरा की व्यू फाइंडर में। फोटोग्राफी हो या वीडियोग्राफी, अगर आप जेड एफ से फोटोग्राफी भी कर रहे हैं और वीडियोग्राफी कुछ भी कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, तो डेफिनेटली आपको ऑटो फोकस में कभी भी प्रॉब्लम होने वाला नहीं है। फाइनली ऑटो फोकस की ये जो प्रॉब्लम थी, निकॉन वालों ने इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया है और जेड एफ में मुझे कभी भी ऑटो फोकस को लेकर कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ। बात कर लेते हैं कि कुछ कमियां तो है, जैसे कि मैंने शुरुआत में बताया कि कोई भी कैमरा बॉडी परफेक्ट होता नहीं है, तो जेड एफ में भी कुछ ऐसे पॉइंट्स है, ज़्यादा नहीं है बट कुछ कुछ है। इस चीज़ को अगर हम लोगों को कंपनी वाले ने अगर नहीं दिया रहता है तो ज़्यादा अच्छा होता है। फर्स्ट है, इस कैमरा बहुत ही हेवी है। अगर आप सिंगल हैंडेड सोच रहे हैं कि मैं शूट कर लूँगा तो इट्स नॉट पॉसिबल, आपको ट्राईपॉड या डबल हैंड यूज़ करना ही पड़ेगा, बिकॉज़ कि अराउंड साढ़े सात सौ ग्राम का ये बॉडी है तो थोड़ा सा तो हेवी लग ही जाता है। अगर लेंस भी लगा रहे हैं तो आपके लिए ये कैमरा बॉडी थोड़ा सा एक हेवी फॉर्म में चला जा रहा है। लेंस लगाने के बाद ये कैमरा बहुत ही हेवी हो जाता है। जैसे कि अगर आप प्रीवियस कोई निकॉन के कैमरा अगर यूज़ कर रहे हैं, यानी कि Z fifty, Z thirty and even Z six mark two भी ज़्यादा हेवी नहीं है, लेकिन जेड एफ थोड़े से इन सब कैमरा से थोड़ा सा हेवी है। अगर आप जेड सिक्स टू से शिफ्ट हो रहे हैं जेड एफ में, या जेड फिफ्टी जिस तरह मैं शिफ्ट हुआ जेड एफ में, तो एक एक दो फीचर्स हैं जो इसमें ऐड किया हुआ है, वो आपको थोड़ा सा प्रैक्टिस करना पड़ेगा कि बहुत सारे इसमें फीचर्स हैं, बहुत सारे समय के साथ अपडेट किया है निकन ने इस कैमरा बॉडी के साथ। तो अगर आप दो तीन दिन आप इसके फीचर्स या मेनू में अगर आप जाकर देखेंगे तो ये आपके लिए बहुत ही ईजी होगा। तो और फीचर्स है इसमें फ्लैश, यानी इनबिल्ट फ्लैश नहीं है, तो आपको एक्सटर्नल फ्लैश हमेशा यूज़ करना चाहिए। आपको बता दें कि जेड एफ में कोई इनबिल्ट फ्लैश है नहीं। देखिए, मैंने जेड एफ कैमरा के साथ जितने भी दिन बिताए हैं सारे पॉइंट्स मैंने आपको बता दिया और लेना आपके ऊपर है। देखिए, जेड एफ के साथ जितने दिनों तक मैंने फ़ोटो शूट किया है, मुझे नो डाउट बहुत ही अच्छा कैमरा लगा। बहुत दिनों के बाद निकन में इतने सारे फीचर्स पाने के बाद I am very happy. और जो भी मैंने लेंस यूज़ किया, चाहे वो सिग्मा का थर्टी एम एम लेंस हो 1.4, निकन का फिफ्टी एम एम 1.8 या निकन के जेड सीरीज़ का 24-70, ये तीनों लेंस के साथ मैं इंडोर एंड आउटडोर शूट्स किया, मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आया। हाँ, सेटिंग में थोड़ा जाकर आपको अपर्चर्स एंड प्रोफाइल, बाकी बहुत सारे ऐसे चीज़ें होती हैं, उनके साथ आपको अपने फ़ोटोज़ को एडजस्ट करना पड़ता है। बट I think बहुत सारे अपडेट होने के बाद ये कैमरा फ़ोटोज़ एंड वीडियोज़ के लिए नो डाउट बहुत ही अच्छा है। मेरा रिव्यू 10 में से मैं तो इस कैमरा को 9 दूंगा और एक पॉइंट मैं इसीलिए काट रहा हूँ कि ये थोड़ा सा हेवी है, थोड़ा सा हल्का रहने से हमारे लिए इजी हो जाता है। बिकॉज़ कभी-कभी आप अगर एक्सटर्नल लाइट्स भी अगर लेफ़्ट हैंड में पकड़े हुए हैं और राइट हैंड से शूट कर रहे हैं तो बहुत ही ईजी हो जाता है। जैसे कि गोडॉक्स के एल सीज़ हैं, आप अगर या आपको डिंकी लाइट हो गया, कुछ क्रिएटिव शॉट्स के लिए कभी-कभी वेडिंग में भी ज़रूरत पड़ जाती है। एक हाथ से अगर हम यहाँ से लाइट पकड़े पकड़ कर अगर हम शूट कर रहे हैं और अगर हेवी कैमरा रहे तो थोड़ा शेक होने के लिए एक प्रॉब्लम हो जाता है, एक शेक होता ही है। बट थोड़ा सा मैं एक पॉइंट इसीलिए काट रहा हूँ कि थोड़ा सा अगर ये हल्का होता तो हमारे लिए और भी हो जाता। लेकिन अगर आप प्लानिंग कर रहे हैं, नो डाउट जेड एफ आप ले लो, लेकिन और कोई कंपनीज में शिफ्ट होने के लिए I don't think कि आपको ज़रूरत है। बिकॉज़ कि जो भी जो भी कंप्लेन था हम फोटोग्राफर्स का वीडियोस के लेकर एंड फोटोग्राफीज़ को लेकर, जेड एफ कैमरा में सारे इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है। आई थिंक आपको ये वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव लगा। अगर अच्छा लगा तो do comments and I hope आपको आ, कोई भी प्रॉब्लम हो डेफिनेटली आप आ, हमसे पूछिए, मैं बताऊंगा। और आने वाली वीडियोस को भी अब देखिए, बहुत सारे बिहाइंड द सीन्स हैं, मैंने इस कैमरा के साथ शूट किया है। Hope you like the video and Z F के लिए जो भी आपके माइंड में डाउट था वो आई थिंक इस वीडियो से क्लियर हो गया होगा। और thank you for watching. See you, tata, take care.